बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे chapter number six, plant water relation. Plants को वाटर, मिनरल, न्यूट्रिएंट्स, फूड और गैसेस की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड। ये कहाँ से लाते हैं? ये अपने सराउंडिंग से लाते हैं। वो सराउंडिंग होता है उनका एटमॉस्फेयर, एयर और soil. soil से प्लांट्स वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं और वाटर इनके बॉडी में 90 टू 95% पार्ट कंस्टिट्यूट करता है। इसलिए वाटर जो है प्लांट की टर्गिडिटी और शेप को मेंटेन करता है। हमने देखा होगा कि गर्मी के दिन में जब प्लांट्स में पानी कम होता है तो वो सूख जाते हैं, उनके पत्ते नीचे की तरफ झुक जाते हैं, यानी उनकी टर्जिडिटी लॉस हो जाती है। अभी वाटर की कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं। वाटर एक लिक्विड होता है जो बेस्ट सॉल्वेंट होता है। सॉल्वेंट मीन्स कि एक ऐसा लिक्विड जिसके अंदर कुछ भी घुल जाए, उसको कहते हैं सॉल्वेंट। तो बेस्ट सॉल्वेंट वाटर इसलिए है क्योंकि उसके अंदर मैक्सिमम सब्सटेंसेस घुल जाते हैं, डिसॉल्व हो जाते हैं। इसके अलावा वाटर जो होता है एक इनऑर्गेनिक कंपाउंड होता है जो कि न्यूट्रल होता है, पीएच उसका न्यूट्रल होता है, यानी कि ये ना तो एसिडिक होता है ना बेसिक होता है। वाटर एक तरह का ट्रांसपोर्टिंग मीडियम की तरह से भी काम करता है। क्यों? क्योंकि इसमें अंदर जो डिसॉल्व सॉल्वेंट होते हैं, मटेरियल्स होते हैं, जब प्लांट उसको एब्जॉर्ब करता है तो वो वाटर के साथ वो न्यूट्रिएंट्स, वो मिनरल्स एब्जॉर्ब होकर के प्लांट की बॉडी में आ जाते हैं। इसी तरह प्लांट जो होता है हेल्पफुल होता है फोटोसिंथेसिस के लिए। प्लांट्स के अंदर फूड का फॉर्मेशन होता है, ग्लूकोज का फॉर्मेशन होता है, उसे फोटोसिंथेसिस कहते हैं। और फोटोसिंथेसिस में वाटर का एक इम्पोर्टेंट रोल है, बिना वाटर के नहीं हो पाता। और वाटर की स्पेसिफिक हीट जो होती है वो हाई होती है। स्पेसिफिक हीट का मतलब होता है कि वाटर का एक पर्टिकुलर वॉल्यूम या अमाउंट उसको हीट करने के लिए ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है या उसको कूल होने के लिए ज़्यादा एनर्जी लूज़ करनी पड़ती है। ठीक है, तो इसलिए पानी को जल्दी से गर्म भी नहीं किया जा सकता, ना ही जल्दी से ठंडा किया जा सकता है। इसीलिए जब प्लांट्स के अंदर वाटर होता है वो उसको एकदम से हीट नहीं होने देता और एकदम से ठंडी के समय में ठंडा नहीं होने देता। ये प्रॉपर्टी होती है वाटर की। इसलिए जो है वाटर को थर्मल बफर कहते हैं। ठीक है, वाटर को इसलिए थर्मल बफर कहते हैं।
वाटर मॉलिक्यूल्स की एडहेसिव और कोहेसिव फोर्सेस होती हैं। ये इनके अंदर एडहेसिव और कोहेसिव फोर्सेस काम करती हैं, जिसके कारण ये जो है इजीली किसी कैपिलरी में राइज कर जाती हैं। कैपिलरी का मतलब हो गया कि जैसे एक कैपिलरी का मतलब हो गया एक पतली सी ट्यूब, पतली सी ट्यूब के अंदर जो है वाटर मॉलिक्यूल ऊपर की तरफ चढ़ता है, इसमें वाटर ऊपर की तरफ जाता है, इसको कहते हैं कैपिलरी एक्शन से वाटर का ऊपर चढ़ना। वाटर में क्या होता है, कोहेसिव फोर्स का क्या मतलब हुआ कि वाटर मॉलिक्यूल एक दूसरे वाटर मॉलिक्यूल से चिपक जाता है या अट्रैक्शन रखता है, इसके कारण वो साथ साथ चिपक के रहता है, इसको कहते हैं कोहेसिव फोर्स। अगर वाटर मॉलिक्यूल किसी दूसरे सब्सटेंस, सपोज that ये कोई मटेरियल है या ग्लास है, इस ग्लास पे वाटर मॉलिक्यूल आकर के चिपक गया, ठीक है, सपोज that ये एक प्लांट है, प्लांट पे वाटर मॉलिक्यूल आकर के चिपक गया, इसको एडहेसिव फोर्स कहते हैं। इस वाटर को एब्जॉर्प्शन करने के लिए, वाटर को अपने प्लांट अपनी बॉडी में एब्जॉर्ब करने के लिए वाटर प्लांट के पास स्पेसिफिक सिस्टम होता है, स्पेसिफिक organ होता है, उसको कहते हैं root. root के अंदर जो होता है आ, किसी भी प्लांट का बहुत सारे ब्रांचेज होते हैं। एक सिंगल ब्रांच को, एक सिंगल root को हम देखेंगे तो उसमें सबसे ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ यहाँ पे एक root कैप होती है। root कैप क्या करती है, जब ये प्लांट की root जो होता है ये मिट्टी में या soil में नीचे जाता है तो root कैप उसके डिस्ट्रक्शन को बचाती है। दूसरा होता है मेरिस्टेमेटिक रीजन या जोन ऑफ इलोंगेशन। इसमें क्या होता है कि root के अंदर सेल डिवीजन होता रहता है, यानी सेल डिवीजन होता रहता है तो root बढ़ता जाता है soil में। इसके बाद होता है कि root hair zone. Root hair zone में root hair होती हैं, ठीक है, ये root hair हैं। root hair क्या करती हैं, इनका ही मेन काम जो होता है वाटर का एब्जॉर्प्शन मेन काम होता है, पानी वाटर का एब्जॉर्प्शन करना होता है soil से, ठीक है। और जो लास्ट जोन होता है इसके ऊपर वाला जोन, उसको कहते हैं मैचुरेशन जोन, यानी यहाँ पे एक मैच्योर root बन चुका होता है, ठीक है। इसी पार्ट से जो hair root जोन है यहाँ से ही वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है। एक hair root को हम मैग्नीफाई करके देखेंगे तो hair root का जो सेल होता है इसके अंदर एक पार्ट जो होता है ऐसे बाहर की तरफ hair की तरफ से निकला होता है, ठीक है। ये इस क्यों निकला होता है, ये इस सेल का सरफेस एरिया बढ़ा देता है। ये सरफेस एरिया बढ़ जाने से क्या होता है कि इसके चारों तरफ जहाँ जहाँ भी यहाँ वाटर रहेगा, यहाँ वाटर रहेगा, ये पूरे एरिया में वाटर रहेगा, ये सब ये root के डायरेक्ट कांटेक्ट में आएगा। जितना बड़ा root होगा उतने ज़्यादा कांटेक्ट में वाटर आएगा और उतना ही वाटर इस root के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएगा। ठीक है, तो ये जो hair root सेल होती है इसके अंदर भी नॉर्मल सेल की तरह साइटोप्लाज्म होता है, वैक्यूल होता है, माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं, सेल मेम्ब्रेन होता है। और चूंकि ये प्लांट सेल है तो प्लांट सेल में एक सेल वॉल होना बहुत ज़रूरी होता है। अब प्लांट जो वाटर एब्जॉर्ब करता है soil से, मिट्टी से, वो hair रूट्स के थ्रू एब्जॉर्ब करता है। और कौन से वाटर को एब्जॉर्ब करता है? जो उस root के अराउंड होती है। root के root के अराउंड जो मिट्टी होती है, soil होती है, उसके अराउंड जो एरिया होता है इसको कहते हैं rhizosphere. Rhizo means root, sphere मतलब आसपास का एरिया। तो राइजोस्फीयर में जो वाटर होता है उसी को प्लांट एब्जॉर्ब कर पाता है। ठीक है, अब प्लांट जिस वाटर को एब्जॉर्ब करता है root के, hair root के थ्रू, वो तीन प्रोसेस के थ्रू प्लांट के अंदर एब्जॉर्ब होता है। फर्स्ट प्रोसेस है imbibition, सेकेंड है diffusion एंड थर्ड है ऑस्मोसिस। यही तीन प्रोसेस के थ्रू जो है प्लांट में वाटर एब्जॉर्ब होता है। तो अब हमको imbibition को आ, समझ लेना चाहिए। ये पहला प्रोसेस है जिसके थ्रू प्लांट्स वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं। imbibition का मतलब हम ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे कि हम चने की बीज या कोई भी सब्सटेंस, मूंग वगैरह को पानी में डुबा देते हैं तो तीन से चार घंटे बाद वो फूल जाता है, वो वाटर को इम्बाइब कर लेता है, ठीक है, एब्जॉर्ब कर लेता है, उसके सरफेस पे वाटर सब्सटेंस एब्जॉर्ब हो जाता है। इसमें क्या होता है, जो भी सब्सटेंस है वाटर को या कोई भी लिक्विड को अपने अंदर इम्बाइब करता है उसको इम्बाइबेंट कहते हैं, ठीक है। और जो वाटर या कोई भी लिक्विड, जो भी सब्सटेंस जो है एब्जॉर्ब हुआ होता है, एब्जॉर्ब हुआ होता है, उसको इम्बाइबेट कहते हैं। अगला प्रोसेस जिससे वाटर प्लांट में एब्जॉर्ब होता है वो होता है diffusion. Diffusion का मतलब होता है कि समथिंग टू डिस्पर्स। अब सपोज that water है, कोई सॉल्यूट है, सॉल्ट है, शुगर है, समथिंग कोई भी मॉलिक्यूल है, वो किसी चीज़ में या कहीं पे भी डिस्पर्स हो जाए, उसको कहते हैं diffusion. सपोज that कि हम अपने कमरे में एक कोने में कोई परफ्यूम डालते हैं, तो परफ्यूम के मॉलिक्यूल्स कमरे के एक कोने में हमने डाले, लेकिन उसके मॉलिक्यूल्स पूरे कमरे में मूव करने लगते हैं और उस कोने के अलावा दूसरे कोने में भी उसकी खुशबू आने लगती है। तो इसका क्या मतलब हुआ कि जो भी मॉलिक्यूल थे उस कमरे में एक साइड पे जो हमने परफ्यूम के डाले थे वो डिफ्यूज होकर के दूसरे कोने तक पहुंच गए, यानी वो मॉलिक्यूल एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंच गया। यानी कि कमरे के जिस कोने पे हमने परफ्यूम का मॉलिक्यूल डाला था वहां पे परफ्यूम के मॉलिक्यूल का कंसंट्रेशन ज़्यादा था, दूसरे कोनों पर जहाँ पे परफ्यूम का कंसंट्रेशन बिल्कुल भी नहीं था, तो उस एरिया की तरफ परफ्यूम के मॉलिक्यूल्स मूव किए। इसी को कहते हैं diffusion. Diffusion को इस डायग्राम की मदद से समझने की कोशिश करेंगे। इस डायग्राम में दिखाया गया है कि ये कोई हाई कंसंट्रेशन वाला एरिया है और एक ये लो कंसंट्रेशन वाला एरिया है, ठीक है। और ये ग्रीन कलर के जो मॉलिक्यूल दिख रहे हैं ये सब ये सब सॉल्यूट हैं, और जो ये ब्लू कलर का दिख रहा है ये सॉल्वेंट है। मीन्स सपोज that कि फॉर एग्जांपल ये ब्लू वाला वाटर है और ये ग्रीन कलर वाला सॉल्ट है। तो इसमें क्या हो रहा है कि यहाँ पे हाई कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्ट है, ये मॉलिक्यूल हाई कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ सारे मॉलिक्यूल मूव कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो मॉलिक्यूल मूव कर रहे हैं इनकी काइनेटिक एनर्जी होती है हर मॉलिक्यूल की, उस काइनेटिक एनर्जी के थ्रू मूव कर रहे हैं। और ये मॉलिक्यूल तब तक इस लिक्विड में मूव करेंगे जब तक कि इस मॉलिक्यूल का कंसंट्रेशन पूरे लिक्विड में हर जगह इक्वल नहीं हो जाता, यानी कि ये इक्वली डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो जाता। इस डायग्राम में हम देखेंगे कि यहाँ हमने एक लिक्विड में कुछ सॉल्यूट मिला दिया, ठीक है। अब इस सॉल्वेंट के अंदर एक सॉल्यूट हमने डाला। अगले डायग्राम में दिख रहा है कि ये सॉल्यूट जो था इस सॉल्वेंट में इक्वली डिस्पर्स हो गया है, पूरे सॉल्वेंट में हर जगह इक्वली डिस्पर्स हो गया है। इसका मतलब क्या हुआ कि सारा मॉलिक्यूल डिफ्यूज होकर के पूरे सॉल्वेंट में मिल गया है हर जगह। और ये कब तक मिलता रहा है? जब तक कि इक्विलिब्रियम नहीं आ गया। इक्विलिब्रियम मतलब कि सारे मॉलिक्यूल इक्वली पूरे सॉल्वेंट में डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो गए हैं। अब ये जो diffusion होता है, diffusion के कारण जो होता है ये प्लांट के अंदर, root के अंदर जो है वाटर एब्जॉर्ब होता है। अब ये hair root है, ठीक है, ये दिख रहा है, ये hair root है। इस hair root के अंदर वाटर का कंसंट्रेशन कम है और इसमें बाहर की तरफ जो होता है कैपिलरी एक्शन से जो soil के अंदर ये वाटर है, ये वाटर है, इसका कंसंट्रेशन बाहर ज़्यादा है, तो इसका मूवमेंट कहाँ होगा? soil से root की तरफ होगा, यानी ये डिफ्यूज कर जाएगा, ठीक है। ऐसे diffusion से वाटर soil से root में चला जाएगा। यहाँ पे हम एक वर्ड और समझेंगे, diffusion results in diffusion pressure. अब ये diffusion प्रेशर क्या चीज़ होता है? इसमें क्या होता है कि जब कोई आ, हमने मॉलिक्यूल डाला था किसी सॉल्वेंट में, तो वो पूरे लिक्विड में हर जगह इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो गया था, ठीक है। तो ये जो मॉलिक्यूल्स हैं जो अपनी काइनेटिक एनर्जी से पूरे फ्लूइड में हर जगह डिस्ट्रीब्यूट हो रहे थे, ठीक है, इनका जो प्रेशर होता है, इस जिस प्रेशर से ये डिस्ट्रीब्यूट होते हैं उसको कहते हैं diffusion प्रेशर।
अब इसमें कह रहा है diffusion pressure of a solvent is always more than the diffusion pressure of a solution. ठीक है, और the difference in the diffusion pressure of pure solvent and the solvent in a solution is called diffusion pressure deficit और सक्शन प्रेशर। ठीक है, the term was coined by B S Meyer. Nowadays this term is, uh, the term water potential is used for the diffusion pressure deficit. अब इसको हमको समझने के लिए ये समझना पड़ेगा कि सपोज that कि एक ग्लास में हमने जो है वाटर लिया है, प्योर वाटर, उसमें और कोई भी सॉल्ट नहीं है। दूसरे ग्लास में हमने एक वाटर लिया है और वाटर में हमने सॉल्ट मिला दिया है। ठीक है, सॉल्ट जो मिलाया है हमने, इसके अंदर ये सब मॉलिक्यूल सॉल्ट के हैं। इसका मतलब ये एक सॉल्यूशन है और ये एक प्योर सॉल्वेंट है। अगर हम दोनों को प्लांट में डालें, किसी प्लांट के root पे डालें, तो जब ये वाटर डालेंगे, सिर्फ ये वाटर डालेंगे, तो ये प्लांट के अंदर तेज़ी से एब्जॉर्ब होगा, यानी इसका diffusion प्रेशर ज़्यादा होगा। लेकिन जब ये वाला हम पानी डालेंगे या सॉल्यूशन डालेंगे वाटर में, तो ये उतनी तेज़ी से एब्जॉर्ब नहीं होगा, क्योंकि इसके पास अपने सॉल्यूट हैं। ठीक है, इसका कंसंट्रेशन खुद ही ज़्यादा है। ठीक है, इसके अंदर सॉल्यूट का कंसंट्रेशन खुद ही ज़्यादा है। वैसे ही प्लांट के root के अंदर भी सॉल्यूट का कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है, तो दोनों में कंसंट्रेशन है। क्योंकि इसमें कंसंट्रेशन प्लांट के सेल के कंसंट्रेशन से कम है, तो एब्जॉर्ब तो ये वाला भी होगा, लेकिन एब्जॉर्ब कम होगा क्योंकि इसके अंदर खुद भी सॉल्यूट है। जबकि ये वाटर प्योर वाटर होगा, ये ज़्यादा एब्जॉर्ब होगा इसमें, क्योंकि इसमें कोई सॉल्यूट नहीं है। तो इसका diffusion प्रेशर ज़्यादा होगा, इसका diffusion प्रेशर कम होगा। और इसी डिफरेंस, जो इन दोनों diffusion प्रेशर के बीच का डिफरेंस है, इसको कहते हैं diffusion प्रेशर डेफिसिट। ठीक है, और इसी को अब वाटर पोटेंशियल नाम से जाना जाता है। इस डायग्राम में आपके एक अल्ट्रा स्ट्रक्चर दिखाया गया है। इसमें जो, अ, hair root सेल्स थी उनका जो है सेल मेम्ब्रेन दिखाया गया है। ठीक है, सेल मेम्ब्रेन क्या होती है, वो कुछ कुछ सब्सटेंसेस के लिए परमिएबल होती है। जैसे वो वाटर के लिए परमिएबल होती है, उसमें वाटर एब्जॉर्ब हो सकते हैं। उसके अंदर ये लिपिड की बाईलेयर है, ठीक है, और इसके अंदर पोरस प्रोटीन है। ठीक है, ये पोरस प्रोटीन है, इनको एक्वापोरिन्स कहते हैं। ठीक, इसमें से क्या होता है, वाटर, आ, पास कर सकता है। ये है outside area of the cell और ये है inside area of the cell. ठीक है, तो क्या हो रहा है, आउटसाइड में जो वाटर है वो एब्जॉर्ब होकर के एक्वापोरिन्स के थ्रू सेल के अंदर आ रही है, यानी hair root सेल के अंदर आ रही है और फाइनली वाटर एब्जॉर्ब हो रहा है। ठीक है, क्यों? क्योंकि अंदर वाटर का कंसंट्रेशन कम है, बाहर की तरफ वाटर का कंसंट्रेशन ज़्यादा है, तो वो diffusion के थ्रू बाहर से अंदर चली आ रही है। ठीक है, इस तरह से diffusion के थ्रू वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है।
अब अगली वीडियो में हम ऑस्मोसिस के बारे में पढ़ेंगे। ऑस्मोसिस थोड़ा सा ट्रिकी है और वो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। Thank you.